NewsClick पे आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे vipul mudgal से, जो अभी electoral bonds के बारे में supreme court का जो अंतरिम इंतरिम फैसला आया है उसके बारे में। इस पे petitioners दो थे, Common Cause और एडीआर, और तीसरा पिटिशनर cpi(m था। दो पिटिशनर एडीआर और Common Cause को आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं किसी न किसी फॉर्म में।
जी जी।
तो आप इस फैसला, पहली बात तो फैसला है क्या जो supreme court इंतरिम फैसला के रूप में दिया है, कहा है कि इसके बारे में फाइनल हियरिंग बाद में होगी और तभी वो अपना फैसला सुनाएंगे।
supreme court ने एक अंतरिम फैसला दिया है और उसमें उन्होंने कहा है कि जो जानकारियां उनके पास नहीं हैं वो जानकारियां उन्हें चाहिए कि मसलन कि किस पॉलिटिकल पार्टी को electoral bond से कितना पैसा मिला अब तक, उसको वो सील्ड कवर में इलेक्शन कमीशन को दें। और इलेक्शन कमीशन के साथ में मेरे ख्याल से supreme court उसके बाद शेयर करेगा। उन्होंने 15 मई तक का टाइम दिया है और 30 मई के आसपास या उसके बाद वो एक एक प्रकार से उसकी सुनवाई आगे बढ़ाएंगे। तो मुझे लगता है कि इसमें कोई हर्ज नहीं है। पहली बात तो ये है कि इलेक्शन कमीशन ने एक तरह से, supreme court ने, मुझे कहना चाहिए, supreme court ने एक तरह से स्वीकार कर लिया है कि भाई ये केस को आगे तक समझने की ज़रूरत है और इसको आगे बढ़ाने की ज़रूरत है। तो ये भी बात ठीक है कि इलेक्शन के ठीक बीचों बीच ये कह पाना कि भाई इसके ऊपर हम बैन लगा दें तो वो उनको उनको थोड़ा सा मुश्किल लग रहा था। हालांकि जो petitioners थे उन्होंने ये मांग की थी कि इसके ऊपर एक आप अंतरिम रोक रोक लगा सकते हैं फ़िलहाल के लिए, तो ऐसा करने से कोर्ट ने इनकार कर दिया।
पर इसके साथ साथ ये करीब करीब मान लिया है, हालांकि पब्लिक घोषणा इन इन चीज़ों की नहीं होगी, कि किसने कितना पैसा किस पार्टी को दिया है, ये गोपन रहना, इसमें एनोनिमिटी रहना, ये सही नहीं होगा, क्योंकि वो बोला है supreme court का जो निर्देश है कि ये इलेक्शन कमीशन को दिया जाए। तो इसका जो एक बहुत बड़ा बातें कही जा रही थी, ख़ास तौर से फाइनेंस मिनिस्टर इसको कह रहे थे कि ये एनोनिमिटी उन डोनर्स को प्रोटेक्शन के लिए है ताकि सरकार इसको जान ना पाए किसने कितना पैसा किस पार्टी को दिया है। हालांकि वेणुगोपाल कोर्ट पे बोल चुके हैं कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट और स्टेट बैंक को मालूम है किसने कितना bonds लिए हैं और bonds नंबर्ड हैं, तो जब वापस आएंगे रिडेम्पशन के लिए तो वहाँ पर भी पता चल जाएगा किसने कितना बॉन्ड खरीदा और किस पार्टी को दिया। तो उस पर ट्रांसपेरेंसी एनोनिमिटी की बात जो जेटली साहब कह रहे थे वो तो गलत साबित हो ही गया था।
देखिए, एक इसमें दो पक्ष हैं। एक पक्ष बड़ा साफ निकल के आ रहा है जो कि जेटली साहब कह रहे हैं और जो सरकार कह रही है और जो सरकार ने अपने एफिडेविट में supreme court को बताया है। दूसरी बात वो है जो petitioners ने भी कही है और उसको बहुत बड़ी बात है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने उसको बहुत साफ तौर पे स्वीकार किया है कि ये जो आपने बात कही कि एनोनिमिटी, ये democracy का नुकसान पहुंचाएगी।
वोटर्स को मालूम होना चाहिए कौन कितना पैसा किसको दिया है, किस पार्टी।
कौन कौन कितना को दे रहा है। अब हम पहले ये समझ लें प्रबीर कि ऐसा सरकार का कहना अपनी तरफ से क्या है। सरकार का कहना ये है कि ये बहुत अच्छा कदम है क्योंकि नंबर एक, हमने इसमें डिजिटल पेमेंट है, इसमें ब्लैक मनी से आप पेमेंट नहीं ले सकते, चेक से या मनी ट्रांसफ़र से, एन ई एफ टी से या आर टी जी एस से आप पैसा भेज सकते हैं। तो इसमें ये होगा कि आप चूंकि आपका के वाई सी है बैंक के साथ में, तो इतना पता रहेगा कि इसमें काले धन का इस्तेमाल नहीं हुआ। दूसरी बात सरकार की ये कहने का है कि इसमें चूंकि एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर है तो उसमें आप ये एक तरह से पता रहेगा कि उस नंबर के हिसाब से वो पैसा आपका है और वो कहाँ गया। लेकिन इसमें एक बड़ी समस्या है। इसमें समस्या ये है कि इसको एक बियरर बॉन्ड के रूप में इस्तेमाल किया, यानी कि मैं खरीदूं और खरीद के आपको दे सकता हूं और आप अपने मनचाहे पॉलिटिकल पार्टी को दे सकते हैं। तो एक तो इसको मनी इंस्ट्रूमेंट किस तरह से इस्तेमाल हो सकता है कि भाई मैं आ, कोई मेरे पास काला धन है उसको या उसको मैं सफ़ेद में कन्वर्ट करना चाहूँ या पैसा इधर से उधर भेजना चाहूँ तो मैं बियरर बॉन्ड आपको दे सकता हूँ। दूसरी बात यह है कि चूंकि ये बैंक के थ्रू है और उसमें एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर है हर एक में, तो ये पता बैंक को तो कम से कम है और बाय एक तरह से इनडायरेक्टली इनकम टैक्स अथॉरिटीज़ को और फाइनेंस मिनिस्ट्री को भी एक तरह से पता रहने की संभावना है कि ये पैसा किसने लिया, किसने ये खरीदा। और उसके बाद इसमें सबसे बड़ी समस्या ये है कि जो सरकार का कहना है कि सर, मुझे नहीं समझ में नहीं आता कि सरकार ऐसा क्यों कर रही है। एक ऐसी पार्टी जिसको पहले से ही बहुत ज़्यादा पैसा मिल रहा था, उसको ऐसा करने की कोई ज़रूरत ही नहीं थी। क्या उनको ज़्यादा पैसा मिला इसकी वजह से? नहीं, उनको एक तर, एक ज़रूरत थी उनको।
नहीं, मेरे ख्याल से उनका दूसरे पार्टियों को पैसा न मिले इसके कारण हो सकते हैं।
एक, एक ये हो सकता है कि दूसरी पार्टियों को कितना पैसा मिला ये पता किया जाए, और दूसरा कौन से लोग दूसरी पार्टियों को पैसा दे रहे हैं जिससे कि आप उनके ऊपर किसी प्रकार का प्रेशर डाल सकें। और तीसरा एक और जो पहले सोचा नहीं था वो अब समझ में आ रहा है कि ये भी हो सकता है कि यदि किसी ने मान लीजिए 40 करोड़ के बॉन्ड खरीदे और सरकार को पता है तो या फिर किसी को पता है, तो जिसको भी पता है, समझ लीजिए रूलिंग पार्टी से संबंधित किसी व्यक्ति को पता है, मान लीजिए कि वो उसको फ़ोन करके कहता है कि भाई सुना है आपने बॉन्ड खरीदे, हमारा भी ख्याल रखिएगा, तो दूसरों के पैसे में भी आप एक कट ले सकते हैं। तो इसमें बिल्कुल कोई डर नहीं है, किसी प्रकार की वो अब समझ में आ रही है सारी बात कि आपको अगर 90 परसेंट से भी ऊपर पैसा मिल रहा है तो कैसे मिल रहा है।
कितना पैसा रूलिंग पार्टी को मिला है, अंदाज या खबर क्या है?
देखिए, एडीआर का हिसाब से करीब 90 परसेंट से ऊपर पैसा रूलिंग पार्टी को मिला है, बाकी 10 परसेंट में सब शामिल है।
तो सब पार्टी मिला के दस परसेंट लगता है, सात, पाँच से सात परसेंट भी हो सकता है, नब्बे प्रतिशत से ज़्यादा जो है रूलिंग पार्टी को गई है। दूसरी बात जो इलेक्शन कमीशन ने भी कहा है, दूसरे लोग भी कहे, आपके पिटिशन में ज़रूर होगा कि एनोनिमिटी वोटर के सामने नहीं होना चाहिए। कि अब एनोनिमिटी अगर है जिसकी बात कह रहे हैं, सरकार को तो मालूम है कौन बॉन्ड खरीद रहा है, पर एनोनिमिटी जो है सिर्फ आम जनता के लिए है या democrecy में जिसको कहते हैं मीडिया के लिए है, उनको मालूम नहीं कितने पैसा किस कंपनी ने किसको दिया है। तो ये ये चैलेंज आप लोगों की भी थी और ये चैलेंज इलेक्शन कमीशन
इलेक्शन कमीशन जी। तो इसमें ना एक बात मेरे हिसाब से समझने की है, वो बहुत ही साधारण बात है, उसमें कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है। जैसे ये अब फाइनेंस के जीप घुमा घुमा के अंग्रेजी बोल के जलेबियाँ बना रहे हैं, उसकी आवश्यकता नहीं है। बहुत सिंपल बात यह है कि आपने मेरे लिए ये किया, उसके बदले में मैंने आपके लिए ये किया। अगर ये पता लगे कि किसी व्यक्ति ने आपको अचानक 100 करोड़ रुपया दे दिया, तो मैं ये जानना चाहूँगा, मेरे मन में ये एक जिज्ञासा होगी कि आपने उसके लिए क्या किया वापस। तो इसको अंग्रेजी में कहते हैं क्विड प्रो को, कि आप अगर तो अगर यही नहीं पता कि आपको पैसा किसने दिया तो हमें पता ही नहीं लगेगा आपके। मान लीजिए कि एक लॉबी है, कोई पेट्रोलियम लॉबी है या कोई नेप्था लॉबी है या फिर वो केमिकल की लॉबी है, उस लॉबी ने आपको पैसा दिया और आपने उस लॉबी को टैक्स में कंसेशन दिया और फ़ायदा पहुंचाया। तो ये जो जो ज़मीन बिल्कुल, तो ये समझने की बात, तेल दे दिया तो दिया ही जा रहा है।
या ज़मीन दे दी, मिनरल्स दे दी, माइंस दे दी, तेल दे दी।
तो इसमें ये बहुत आवश्यक है जानना जनता के लिए। और आज के युग में देखिए, हमारी और आपकी जनरेशन जो है वो उसको मैं आरटीआई की जनरेशन कहता हूँ। हम लोग सचमुच आरटीआई का अच्छा इस्तेमाल कर रहे हैं और इस्तेमाल से बड़ी बात है कि अब हमारे समझ में ये आ गया है कि पहले जैसे मंत्री संतरी अपनी शपथ लेते थे, कहते थे मैं गोपनीयता की शपथ ले रहा हूँ कि सब कुछ गोपनीय रखूंगा। अब उल्टा हो गया है, अब ये हो गया है कि सब कुछ जनता के सामने रखूंगा। तो अब हम इस जनरेशन में हैं, डिजिटल वर्ल्ड में हैं, जहाँ पे कि सारा डेटा सबको अवेलेबल है। तो ऐसे समय में इतना उल्टा अगर कोई कदम उठा रहा है तो ये बहुत खतरनाक है democrecy के लिए। तो एनोनिमिटी, और मुझे इस बात की बड़ी खुशी है कि देखिए भारत के संस्थान, इंस्टीट्यूशंस अगर कमज़ोर भी किए जा रहे हैं तो उनमें इतनी ताकत है कि 2017 में अपने एफिडेविट में इलेक्शन कमीशन ने साफ-साफ कहा, उन्होंने जो शब्द यूज़ किया है कि this will have serious repercussions on Indian democracy.
तो ये तो बहुत बड़ी बात उन्होंने कही।
तो जो सीधी सी बात है कि पैसे के कीमत पे आप पार्टियों को मदद करके एक हिसाब से पॉलिटिकल पावर खरीद रहे हो। This is really the substance
ये ये भी कह सकते हैं। लेकिन प्रबीर, इसमें ना ये जानना बहुत आवश्यक है सभी लोगों के लिए, कुछ लोगों को पता है कि आखिर इलेक्टोरल बॉन्ड का मेन जो है वो कैरेक्टर क्या है। देखिए, इलेक्टोरल बॉन्ड में तीन चार चीज़ें हैं जो बहुत अच्छी तरह समझने की हैं। पहली बात तो ये है कि इसने जो है वो इलेक्शन का खेल जो है उसको कॉरपोरेट्स के लिए, बिजनेस और इंडस्ट्री के लिए पूरी तरह से ओपन कर दिया है। अब तक ये माना जाता था कि अगर मान लीजिए कि आप टाटा हैं या बिरला हैं, तो आप कंपनी आपकी नहीं पैसा देगी, आप स्वयं जो आपके पास फ़ायदा आता है, जो आपकी मिल्कियत से प्रॉफिट आता है, उसमें से आप जो देना चाहें, व्यक्ति जो देना चाहे दे, कंपनियों को रोका जाए।
profit है।
एक एक सिद्धांत था, उसी सिद्धांत के अंतर्गत ये माना गया था कि जो कंपनियाँ प्रॉफिट कमा रही हैं, पिछले तीन साल का जो एवरेज प्रॉफिट है, औसत जो उन्होंने प्रॉफिट कमाया है, उस औसत का साढ़े सात प्रतिशत तक वो दे सकती हैं,
मन में एक उसका एक रकम ही आप दे सकते, पूरा रकम नहीं दे सकते हो, और ये भी इनकम की, लागत की नहीं।
नहीं दे सकते लागत की। तो उसमें होता है, ये बड़ी महत्वपूर्ण बात है और मैं ये इसको भी एक बार फिर से कहता हूँ कि जब हमने ये पिटिशन की Common Cause ने और एडीआर ने, तो हमने इसमें रियलाइज़ किया कि भारतीय डेमोक्रेसी जो है, हमारे प्रजातंत्र की बड़ी ताकतें हैं। देखिए कितना सोच समझ के बनाया गया था। मान लीजिए लॉस मेकिंग कंपनी अगर आ, आ, कोई पैसा देती है, तो पहली बात तो ये है कि जब आपके पास पैसे हैं ही नहीं तो आप दे कैसे रहे हो?
दे कैसे
तो अब आप देख लीजिए कि आज की लॉस मेकिंग कंपनीज कौन सी हैं। मान लीजिए जेट एयरवेज है या विजय mallya की किंग फिशर एयरलाइन है, तो अनिल ambani की कंपनी है।
तो अनिल ambani की भी मान सकते
तो ये कंपनियां, इनमें से कई कंपनियां ऐसी हैं जिन्होंने अपने एम्प्लॉयज़ के पैसे नहीं दिए, उनकी एक एक साल की तनख्वाहें रुकी हुई हैं, उन लोगों के प्रोविडेंट फंड का पैसा वो लोग खा गए, जो लोगों के के बीमारी का और जो दूसरी चीज़ों के उनके दायित्व है उसका पैसा वो खा गए। और उसके बजाय वो लॉस मेकिंग कंपनी किसी पॉलिटिकल पार्टी को अगर हेल्प करती है, इसका मतलब डील मेकिंग हो रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि आप जो है somebody is cutting a deal somewhere कि भाई आप मुझे इस दलदल से बाहर निकालो, मैं आपको पैसा दे रहा हूं। तो लॉस में पहली बात कॉरपोरेट के लिए, बिजनेस इंडस्ट्रीज के लिए पूरा खेल खोल दिया। दूसरी बात, प्रॉफिट मेकिंग की जगह आपने लॉस मेकिंग को भी अलाउ कर दिया। तीसरी बात, जैसा आपने कहा था कि कैप था, साढ़े सात प्रतिशत से ज़्यादा नहीं दे सकता, वो भी प्रॉफिट का, लागत का नहीं, तो वो साढ़े सात प्रतिशत की कैप आपने गायब कर दी, आप जितना चाहें दे सकते हैं। चौथी बात जो सबसे महत्वपूर्ण है इनमें, वो ये है कि आपने विदेशी कंपनियों के लिए, इंटरनेशनल लॉबिस्ट्स के लिए, लॉबिस्ट वो हैं जो देशों को खरीद लेते हैं, नेताओं को खरीद लेते हैं, पूरे पूरे तेल को और रेल को और जेल को सबको खरीद लेते हैं, ये वो लोग हैं, उनके लिए आपने पूरा भारत का प्रजातंत्र खोल दिया। आपने ये कर दिया कि जो पहले इन्होंने किया था, चूंकि इन्होंने रेट्रोस्पेक्ट में किया था, ये fcra का 2016 में फाइनेंस एक्ट में जब इन्होंने उसको अमेंड किया था, तो उस समय ये समझा गया था कि भाई चलो किसी तरह से ध्यान नहीं या गलती हो गई होगी इनसे, तो इन्होंने रेट्रोस्पेक्ट में इसको ठीक कर दिया।
fcra का जो आपका
लेकिन अब ये पता लग रहा है कि कोई भी फॉरेन कंपनी उसकी इंडियन सब्सिडी सब्सिडरी जो है वो अगर चाहे तो वो आपको पैसा दे सकती है। अब बताइए, आज के ज़माने में सारी दुनिया में लिखा जा रहा है कि जब शेल कंपनियां हैं जो कि टैक्स हेवन्स में जाकर रहती हैं और हज़ारों करोड़ का वारे न्यारे करती हैं, उनके लिए क्या मुश्किल है कि इंडियन सब्सिडियरी बनाएं और जिसको जितना पैसा चाहे दें।
और उसके साथ साथ जैसे अभी adani का, ambani का किस्से अभी हैं कि ओवर इनवॉइसिंग, अंडर इनवॉइसिंग की, कोयले का, बिजली का, इक्विपमेंट का, इन सब केसेस में चाहे वो चार्जेस सही है गलत है वो बाद में प्रमाणित होगा, पर सिंगापुर में शेल कंपनीज, इसके बाद दुबई में शेल कंपनीज, इनकी चर्चा अभी हमारे अखबारों में आई है। इस पर साफ है कि इस पर बड़े पूंजीपति भी देश की टैक्स हेवन्स का मदद लेते हैं और उस हिसाब से बाहर से पैसा लाके, जैसे आप कह रहे हैं, शेल कंपनी के तहत भी किसी भी पार्टी को कितना भी पैसा दे देना चाहे दे सकते हैं। तो ये जो है आप सिर्फ पैसा, विदेशी कंपनी, सबका रास्ता खोल दिया।
आपने बहुत बहुत महत्वपूर्ण बात कही है। इसमें आपने जो एक इशारा किया है, इसके ऊपर Common Cause की एक पिटीशन है। हमने over invoicing of coal and power equipment को चैलेंज किया है supreme court में। तो उसमें जिनके कंपनियों के नाम लिया आपने वो भी हैं महानुभाव, उनके अलावा और सारे बहुत सारे भी हैं, उसमें पब्लिक सेक्टर कंपनियां भी हैं। तो उसमें क्या हो सकता है, संभावनाएं ये भी हैं कि जो लोग, हमने तो उसमें प्रमाण दिए हैं जो कि ईडी जो एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट की बहुत अच्छी रिसर्च, जैसे इन्वेस्टिगेशन एंड रिसर्च करके वो उन्होंने कागज़ों में मोहर लगा के वो सबमिट किए हैं सरकार को। उन कागज़ों के आधार पर हमने कहा है कि जो चीज़ 400 करोड़ की होनी चाहिए वो 1200 करोड़ की दिखाई गई। तो उससे दो काम हुए, एक तो ये कि आपने ओवर इनवॉइसिंग की और वो 800 करोड़ का पैसा साइफन ऑफ करके किसी दूसरी जगह पे भेज दिया, पहला। दूसरा ये कि जो स्मॉल प्रिंट होता है पावर टैरिफ एग्रीमेंट का, तो उसमें ये लिखा होता है कि जो व्यक्ति जितना पैसा आप इनपुट कॉस्ट होगी उसके आधार पे टैरिफ तय होगा। तो यानी कि गरीब आदमी जो एक लट्टू जलाता है अपने घर में या बिजली एक पंखा चलाता है, तो वो प्रति यूनिट बिजली ज़्यादा देगा क्योंकि आपका खर्चा ज़्यादा हुआ। तो आपने डबल मार कर दी गरीब आदमी को। तो ये जो पैसा है ये फाइनेंस मिनिस्ट्री को भी पता है, सरकारी इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज को भी पता है। तो इसकी पूरी संभावना है कि इस तरह का स्लश मनी वापस देश में सब्सिडरीज के थ्रू आए और वो पॉलिटिकल पार्टीज को चैनल करे। मैं कहता हूं कि आज के इलेक्शन में सबसे बड़ी बात नेशनल सिक्योरिटी है। मुझे लगता है कि नेशनल सिक्योरिटी के लिए इससे बड़ा खतरा कोई है ही नहीं।
तो सिर्फ पाकिस्तान से नेशनल सिक्योरिटी का खतरा नहीं है, बल्कि जो रईस है, जो विदेशी कंपनियां हैं, पैसे से भी हमारे
विदेशी कंपनियां, लेकिन उसमें अगर पाकिस्तान कर रहा हो कुछ खेल विदेशों में तो आपको क्या पता?
हाँ, वो आप शेल कंपनी है तो कोई भी हो सकता है, वो लग सकता है।
मान लीजिए कि अगर शेल कंपनी, उसमें कोई भी हो सकता है, दाऊद इब्राहिम का भी पैसा लग सकता है।
तो इस पे यह है कि सिक्योरिटी इस वक्त जो है दुनिया में सिर्फ इनइक्वालिटी की बात नहीं, सिक्योरिटी की बात भी है और इसीलिए जनवाद का सुरक्षा सबके लिए ज़रूरी है।
सिक्योरिटी की बात भी है जी,
अंतरिम फैसला है, कम से कम एक कदम आगे तो बढ़ा है। मैं ये भी कहूँगा the light has been shown at least in some dark places.
definitely
मेरे ख्याल से supreme court कोर्ट ने कम से कम इसका तो आगाह कर दी कि आगे इसको सुनवाई करेंगे, फैसला क्या होगा देखना पड़ेगा। पर खतरा क्या है इलेक्शन कमीशन की रिप्लाई से, जो जब उन्होंने जो बोला है कोर्ट पे, आप लोगों के पिटीशन से, दूसरों के पिटीशन से, मेरे ख्याल से खतरा तो है कम से कम चर्चा में आ गया।
चर्चा में आ गया। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। मुझे लगता है कि मुझे supreme court से पूरी उम्मीद है कि जिस तरह के ये देखिए सील्ड कवर की जो आजकल चल रही है, ये बहुत अच्छी बात नहीं है, लेकिन फिर भी चूंकि ये इलेक्टोरल फाइनेंस की बात है तो चलिए ठीक है, सील्ड कवर आप कर लीजिए थोड़े टाइम के लिए, लेकिन ये सारी बातें बाहर आनी चाहिए। ये सब कुछ आरटीआई कंप्लाइंट होना चाहिए, पॉलिटिकल पार्टीज भी आरटीआई के दायरे के अंदर आनी चाहिए।
उसका और एक दिन बहस करेंगे उस बारे में, क्योंकि हर चीज़ पॉलिटिकल पार्टी का आपका आरटीआई में आए ना आए वो अलग चीज़ है, तो इसीलिए यह बहस अलग जगह पे पहुंच जाएगी।
जी। नहीं है वो हर चीज़ तो ठीक है जी।
ये बात बिल्कुल सही है कि अगर चुनाव में आपको फंड्स मिल रही है तो इलेक्शन बॉन्ड्स की एनोनिमिटी जो है वोटर्स के लिए है, सरकार के लिए नहीं है, पार्टियों के लिए नहीं है। ये हकीकत है,
और ये भी हकीकत है कि जो कंपनीज के अंदर शेयर होल्डर्स हैं उनको भी नहीं पता कि आपकी तो ये एक शेयर होल्डर democracy का भी उल्लंघन है।
उनको भी नहीं उल्लंघन है। पर आज मुख्य चीज़ है, क्योंकि अब वोट डालने जा रहे हैं या वोट की प्रक्रिया में है, इलेक्टोरल democracy का सबसे बड़ा खतरा पैसे से है।
जी।
ये आज हमारे यहाँ पूरी तरह से इस खतरे का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि इलेक्शन बॉन्ड सरकार ने लाया है ट्रांसपेरेंसी के नाम पे, पर हकीकत में ये एक्चुअली एनोनिमिटी ही दिखा करता है और इस पर रोशनी डालने की ज़रूरत है। धन्यवाद विपुल हमारे साथ होने के लिए, and we hope that we will discuss this and other things with you in the future as well.
बिल्कुल बिल्कुल। It's a pleasure, absolutely.
आज के लिए इतना ही, देखते रहिएगा NewsClick.